नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज हम बात करने के लिए आए हैं Septic tank के बारे में। और Septic tank के बारे में भी एक सेपरेट टॉपिक है आज का, कि जिसमें कि हमें RCC का Septic tank बनाना चाहिए या फिर Brick Wall का Septic tank बनाना चाहिए। ये एक सेपरेट टॉपिक है। इससे पहले भी मैंने दो दो या तीन वीडियोस बना रखी हैं Septic tank के ऊपर। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी तो काफ़ी वीडियोस काफ़ी हेल्पफुल है, आपको वो वीडियोस जाकर ज़रूर देखना चाहिए। और आज की वीडियो जो है उन्हीं का उन्हीं वीडियोस में कुछ कमेंट्स आए हैं, तो उस कमेंट का एक जवाब है जिसमें कि पूछा था लोगों ने कि RCC का बनाना चाहिए कि Brick Wall का बनाना चाहिए। बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक है, लोग बहुत, लोगों को बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन होता है, क्योंकि दोस्तों कहते हैं कि लोग घर के नीचे कमज़ोर होना चाहिए, मजबूत होगा कैसे होगा क्या होगा, ये बहुत सारे दिमाग में लोगों के बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं। तो आज के वीडियो में आपके सारे क्वेश्चन क्लियर हो जाएंगे कि आपको RCC का बनाना है या फिर Brick Wall का बनाना है। ये बहुत ही अच्छा टॉपिक है। अब मान लीजिए कि आप RCC का बनाते हैं या Brick Wall का बनाते हैं, तो कौन सा मजबूत कौन सा, यहाँ क्लियरली है कि RCC का मजबूत और RCC का ज़्यादा बेटर है। बट बट यहाँ पे एक दिक्कत है। दिक्कत क्या है कि RCC का जो है वो थोड़ा कॉस्टली है। कॉस्टली क्यों है? या एग्रीगेट, सीमेंट प्लस यहाँ पे स्टील वर्क का काम ज़्यादा है, इसमें बहुत सारी चीज़ें अरेंजमेंट करनी पड़ती है, बहुत सारी चीज़ें लगानी पड़ती है, तो ये ऑलमोस्ट जो है कॉस्टली थोड़ा हो जाता है यहाँ पे RCC का Safety tank. और यहाँ पे Brick वर्क का जो है थोड़ा लो कॉस्ट पड़ता है। सबसे बड़ा डिफरेंस यहाँ पे यही हो जाता है। लेकिन यहाँ पे कि अब बनाना कहाँ पर है हमें Septic tank RCC का और Brick का। देखिए RCC का तो आप जहाँ चाहें वहाँ बना सकते हैं, चाहे सूखी जगह हो चाहे गीली जगह हो चाहे बना सकते हैं। लेकिन Brick Wall वाला Safety tank, Brick Wall वाला Septic tank जो है वो आप सिर्फ ऐसी जगहों पे बनाएं जहाँ पे आपका वाटर लेवल जो है काफ़ी नीचे है। मतलब काफ़ी नीचे का मतलब एटलीस्ट जो है 10 फुट के आसपास है, 10 फुट से नीचे है। ऐसा ना है ना हो कि वाटर लेवल आपने 5 फुट या 6 फुट खोदा और वाटर लेवल आ गया, पानी का लेवल आ गया, तो ये बहुत ज़्यादा गलत है। ऐसी जगहों पे कभी ना बनाएं अपना Septic tank Brick वर्क का। ऐसी जगहों पे आपको हमेशा प्रीफर करना चाहिए RCC का, जहाँ भी वाटर लेवल ऊपर है, मतलब पानी का लेवल जो आपके आसपास का जो है वो काफ़ी ज़्यादा ऊपर है, गीली जगह है, मिट्टी भुरभुरी है, बालू वाली मिट्टी है, ऐसी जगहों पे हमेशा प्रीफर करना चाहिए आपको RCC का Septic tank. प्लस अगर आप ऐसी जगह पे रहते हैं जहाँ पे आपका सूखी हुई जगह है, पानी का लेवल काफ़ी ज़्यादा नीचे है, बीस छब्बीस फुट, चालीस फुट, पचास फुट नीचे है, तो ऐसी जगह आप प्रीफर कर सकते हैं अपना Brick का Septic tank. प्लस जहाँ पे भी मिट्टी का लोड ज़्यादा पड़ रहा है, ज़्यादा पड़ रहा है Septic tank के ऊपर, वहाँ पे आप RCC का बनाएं। RCC का लोड बियर कर सकता है, लोड बर्दाश्त कर सकता है, मगर Brick का जो Septic tank है वो लोड ज़्यादा बर्दाश्त नहीं कर सकता। उसके आउटर साइड्स पे अगर ज़्यादा लोड पड़ेगा तो वो क्रैक्स हो जाएंगी, जल्दी कोलैप्स नहीं होंगे लेकिन क्रैक्स हो जाएंगी, डैमेज हो जाएगा। तो इससे क्या होगा, आपके जो Septic tank में पानी बनेगा वो बाहर जाएगा, और अगर पानी का लेवल ऊपर है तो वो बाहर का पानी भी अंदर आएगा, और इस हिसाब से जल्दी जल्दी आपका Septic tank भरने लग जाएगा और डैमेज हो जाएगा, ख़राब हो जाएगा Septic tank. और Septic tank को हम बार बार तोड़वा भी नहीं सकते, बार बार तोड़ के उसको ठीक भी नहीं कर सकते, क्योंकि वो घर के नीचे होता है। उसको हम ठीक करने या उससे उसको उसमें कुछ काम करने के लिए हम जाएँ तो उसमें काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली पड़ता है, हम लोगों को घर में बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। तो इसलिए एक बार बनाएं इस चीज़ को जो कि आपको कभी दोबारा तोड़ने की ज़रूरत ना पड़े। ऐसे में बहुत लोग क्या करते हैं, Septic tank के नीचे का हिस्सा जो होता है, बेस जो होता है नीचे का, वहाँ पे लोग पीसीसी कन्वर्ट करके उसके ऊपर Brick वर्क कर देते हैं। तो ये जो है बिल्कुल ही गलत है। एटलीस्ट यहाँ पे क्या कीजिए, नीचे जो है, नीचे भी आप नीचे एक RCC कर दीजिए। RCC करना एक बेस्ट ऑप्शन है। RCC करने से नीचे कवर हो जाता है। एक बात हमेशा ध्यान रखिए, चाहे आप पीसीसी का, चाहे आप Brick वर्क का Septic tank बना रहे हैं, चाहे RCC का Septic tank बना रहे हैं, दोनों में वाटर प्रूफिंग आपका बहुत अच्छे तरीके से होना चाहिए। वाटर प्रूफिंग में कोई कसर नहीं आपको छोड़ना है। यहाँ पे ये नहीं है कि बाहर का पानी अंदर आएगा, आपको अंदर का पानी भी बाहर नहीं जाना चाहिए। अंदर का पानी बाहर जाने से क्या नुकसान है, ये आपकी डीपीसी में लग सकता है, आपके घर के नीचे हमेशा गीलापन बना रहेगा, जिसके कारण से सेटलमेंट हो सकती है मिट्टी की। मिट्टी की सेटलमेंट होने के कारण वो आपका फर्श बैठ सकता है। तो इसलिए वाटर प्रूफिंग का जो है ये हमेशा बहुत अच्छे तरीके से, इसमें आप किसी भी कंपनी का ले सकते हैं, डॉक्टर फिक्सिट का यहाँ पे कॉमन है, लोगों को बहुत आराम से मिल जाता है, तो डॉक्टर फिक्सिट का भी आप यूज़ कर सकते हैं। वाटर और वाटर प्रूफिंग करने के कई तरीके हैं। आप या तो Brick वर्क करते टाइम जो मसाला यूज़ कर रहे हैं उसमें भी वाटर प्रूफिंग केमिकल मिला के यूज़ कीजिए, नहीं तो Brick वर्क करने के बाद काफ़ी लोग उसमें वाटर प्रूफिंग केमिकल का पेंट कर लेते हैं और फिर उसके ऊपर प्लास्टर कर देते हैं, ये भी एक अच्छा तरीका है। और प्लस चाहे तो आप प्लास्टर के मसाले में मिला करके भी वाटर प्रूफिंग कर सकते हैं, ये भी एक अच्छा मैटर है। उसमें जैसे आपको प्रीफर लगे, जैसे आपको अच्छा लगे वैसे वाटर प्रूफिंग आप कर सकते हैं। तो ये अलग अलग मेथड से मेरा बोलने का मतलब इतना है कि वाटर प्रूफिंग करना मस्ट है। और RCC में तो आपको RCC के अंदर ही केमिकल मिला करके वाटर प्रूफिंग करना पड़ेगा। तो ये सब चीज़ें होती हैं। तो ये इन सब बातों का आप ध्यान रख के जरूर बनाएं अपना, जब जब भी बनाए Septic tank. Septic tank का सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि आपको घर का जो वाटर लेवल कैसा है, उसके ऊपर दबाव चारों तरफ से कैसा पड़ रहा है। ये सब बात अगर ठीक है, सूखी जगह बन रहा है तो हमेशा प्रीफर करें Brick वर्क का, गीली जगह बन रहा है तो प्रीफर करें ज़्यादा RCC का। प्लस RCC का आप किसी भी जगह पे बना सकते हैं। Brick वर्क का जो आपका Septic tank है ये इसलिए ज़्यादा चलन में भी है क्योंकि ये थोड़ा कॉस्टली नहीं, ये थोड़ा सा कम कॉस्टली पड़ता है। RCC का ज़्यादा कॉस्टली पड़ता है इसलिए लोग कम बनाते हैं। तो Brick वर्क ही लोग ज़्यादा प्रीफर करते हैं क्योंकि ये कॉस्टली नहीं पड़ता है। तो दोस्तों ऐसी बात पे कई बार क्या हो जाता है कि लोग ऐसी जगहों पे बना देते हैं जहाँ पे कि पानी का लेवल ऊंचा है, पानी का लेवल ऊंचा है उस जगह पे Septic tank बनाने से क्या, उस जगह पे Brick का Septic tank बनाने से क्या घाटा है। उस जगह पे कई बार क्या होता है कि Septic tank जो है नीचे से लीक कर जाता है, पानी का प्रेशर पड़ता है, पानी कंटिन्यू बना रहता है और, और पानी टंकी जो है वो लीक कर जाता है। तो लीक करने के बाद क्या होता है, टंकी हमेशा टंकी हमें में पानी भरा रहता है, काफ़ी बार टंकी ऊपर फर्स्ट लेवल के पानी भी निकलने लग जाता है। तो ये काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो जाता है सिचुएशन। ऐसे में आपको रिपेयर करने में बहुत ज़्यादा कॉस्ट लगेगा, बहुत ज़्यादा पैसा लगेगा। तो इससे बेटर है कि आप स्टार्टिंग में ही थोड़ा खर्चा कर लीजिए और उसमें आपको कभी आपको लाइफ टाइम दिक्कत नहीं आएगी। खासकर ये बात है गीली जगहों के लिए हमेशा प्रेफर कीजिए RCC का Septic tank. चलिए दोस्तों आज की वीडियो समाप्त करते हैं। आई थिंक आपको समझ में आ चुका है कि आपको Septic tank RCC का बनाना चाहिए या फिर Brick वर्क का बनाना चाहिए। दोनों के अलग अलग महत्व, दोनों अपनी जगहों पे अच्छे हैं, दोनों का अलग अलग इंपॉर्टेंस है। Brick वर्क का भी अच्छा है, यहाँ पे आपका RCC का भी अच्छा है, मगर बनाना कहाँ पे कौन सा है ये इंपॉर्टेंट है। अब आपको क्लियर हो चुका होगा कि आप कहाँ पे आपको RCC का बनाना है, कहाँ पे आपको Brick वर्क का बनाना है। तो इसलिए दोस्तों वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो समाप्त करने से पहले आप सभी से एक ही रिक्वेस्ट है, हाथ जोड़ के अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो नीचे लाल का बटन सब्सक्राइब करिए। सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन बेल बजाना बिल्कुल ना भूलें दोस्तों। उससे उसका बेनिफिट क्या होगा कि आप इस तरह की जो भी वीडियोज़ आएंगी नॉलेजफुल वो आप सीधी तौर पर देख पाओगे। प्लस दोस्तों अगर हमें चाहें तो आप Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं। Instagram पर फॉलो करने से थोड़ा बेनिफिट मुझे होगा कि मैं आप लोगों के साथ जुड़ा रहूँगा और प्लस अपने अपने से रिलेटेड जो भी फोटोज़, वीडियोज़ और सिविल साइड से घर में जुड़े हुए छोटे जो भी फोटोज़ वीडियोज़ होती है वो मैं डालता रहता हूँ Instagram पर। तो इसलिए आप वहाँ जाएंगे तो वो भी आप देखते रहेंगे, वहाँ फॉलो कर लेंगे। तो इसलिए दोस्तों वो रिक्वेस्ट है कि आप वहाँ भी जाके फॉलो ज़रूर कर लें। चलिए दोस्तों, जय हिंद।